Hello friends, आज हम बनाएँगे पुदीने और कच्चे आम की बहुत ही टेस्टी और healthy चटनी। ये चटनी बिल्कुल हरी और गाढ़ी बनेगी। एक बार आप इस तरह से पुदीने की चटनी बनाएँगे तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। तो चलिए हम अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। पुदीने की चटनी बनाने के लिए ये हमने पुदीना लिया है। कप के मेजरमेंट से तीन कप पुदीना है। वेट के हिसाब से देखें तो ये हमारा 70 ग्राम्स पुदीना है। इसको हमने अच्छे से क्लीन करके वॉश करके लिया है। इसका पानी भी बिल्कुल निकाल दिया है। और हमने लिया है ये कच्चा आम लिया है। ये हमारा 230 ग्राम्स है लगभग। और इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको छील लेते हैं और इसके छोटे छोटे टुकड़े हम कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये कच्चा आम हमने काट लिया है और काटने के बाद ये हमारा देखिए लगभग एक कप है। तो चलिए अब हम इसको पीसने की तैयारी करते हैं और उसके लिए ये हमने लिया है ग्राइंडर और ये इसमें डाल देंगे और ये जो Mint Leaves हैं ये भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, पुदीना एक हरी पत्तेदार सब्जी है और स्टोमक के लिए अच्छा होता है, ये सब जानते हैं, लेकिन इसके बहुत सारे और भी हेल्थ बेनिफिट्स हैं, इसलिए हमें उसको अपनी डेली डाइट में जरूर इंक्लूड करना चाहिए। और चटनी तो बहुत ही आसान तरीका है इसको अपनी डाइट में शामिल करने का। और इसमें अब हम डालेंगे पांच बड़ी हरी मिर्च ली हैं, ये इसमें डाल देंगे, और वन टीस्पून काला नमक, वन टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर। ये चार से पांच Ice Cubes इसमें डाल देते हैं, जिससे कि इसका जो रंग है वो हरा बना रहे। जार के गर्म होने की वजह से उसका रंग चेंज ना हो। और इसमें डाल देंगे ये एक ब्रेड पीस, इसके छोटे छोटे से हम टुकड़े करके डालेंगे। अगर आपके पास ब्रेड पीस नहीं है तो जो भुने हुए चने होते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। ये जो हमारी चटनी की थिकनेस है इसको बढ़ाएगा। इस तरह से छोटे छोटे हम टुकड़े करके इसमें डाल देंगे। और अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ये हमारी चटनी पिस गई है लगभग, और इसमें हम हाफ टी स्पून के करीब नमक और डाल देते हैं। काला नमक लिया है मैंने अभी भी, और वन फोर टी स्पून हींग ये भी इसमें डाल देंगे। और इसको एक बार वापस से हम ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दोबारा से ग्राइंड कर लिया है और ये हमारी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितनी थिक हमारी चटनी बनी है। यहाँ पर दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड्स। एक तो आपके पास अगर ब्रेड नहीं है तो आप उसकी जगह भुने हुए चने की दाल या भुने हुए चने ले सकते हैं, या कोई भी बेसन के सेव आप इसमें डाल सकते हैं।
और इसमें आप पानी की जगह Ice Cubes यूज़ कीजिए, उससे क्या होगा, इसका जो रंग है वो हरा ही बना रहेगा, नहीं तो जार की गर्मी की वजह से वो काला पड़ जाएगा। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं और मिर्च भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और जो आम इसके लिए यूज़ कर रहे हैं आप, वो बिल्कुल खट्टा होना चाहिए, मीठा आम नहीं होना चाहिए। कुछ आम जो कच्चे होते हैं उनमें भी थोड़ी सी मिठास होती है, तो आप इसके लिए जो आम यूज़ कर रहे हैं वो खट्टा ही यूज़ करें। तो चलिए अब हम इसको अपने सर्विंग बोल में डाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये चटनी हमने अपने सर्विंग बोल में निकाल ली है। ये देखिए कितनी थिक हमारी चटनी बनी है और बहुत ही टेस्टी भी है ये। तो आप भी इस तरह से इसको ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये चटनी आपको कैसी लगी। और अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.